Hello student of class six. कल हमने एक्टिविटी पढ़ी थी आयोडीन टेस्ट। आज हम प्रोटीन से स्टार्ट करेंगे। Protein. Proteins are large complex molecules that our cells need to function properly. Proteins जो होते हैं वो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं जो हमारे सेल्स को फंक्शन करने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। Proteins are needed by the body for constant building and repair of tissues. हमारे टिश्यूज जो होते हैं उन्हें रिपेयर करने के लिए और हमारी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए हमें प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है। Nails, hair, skin, muscles और blood and blood all are the made up of proteins. हमारे नेल से, हेयर है, स्किन है, मसल्स है और ब्लड है, इन सब, ये सब प्रोटीन से बनते हैं। We get proteins from, underline करेंगे, milk, egg, meat, fish, oats, yogurt and all kind of pulses. सब प्रकार की दालों से जो भी होते हैं वो हमें प्रोटीन मिलते हैं। Proteins molecules are made of a large number of smaller molecules called amino acids. Proteins molecules क्या करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में छोटे-छोटे एमिनो एसिड्स के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं हमारी बॉडी में बनाते हैं। When our body does not receive any carbohydrates and fats to release energy, जब हमारी बॉडी में किसी भी प्रकार का कार्बोहाइड्रेट और फैट अगर हम नहीं लेते हैं तो proteins can release energy in those special cases. उस टाइम पर हमारी बॉडी में जो प्रोटीन्स होता है वही जो होता है वो हमें एनर्जी देने का काम करता है। सोर्सेज ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन का सोर्सेज क्या है? सी फूड्स, समुद्री जो भी होते हैं, समुद्री खाना जो होता है वो, मिल्क, चीज और yogurt, meat from fish, chicken, mutton etcetera, eggs, beans और सोयाबीन्स, इन सब में प्रोटीन्स होते हैं। बेनिफिट्स ऑफ प्रोटीन्स, प्रोटीन्स के बेनिफिट्स क्या हैं? It is an important component of every cell in the body. Body के हर एक सेल के लिए प्रोटीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए देखिए इसे बॉडी बिल्डिंग भी कहा जाता है। और body use protein to build and repair tissue. हमारी बॉडी जो है, हमारी बॉडी में टिश्यू को रिपेयर करने के लिए और बनाने के लिए प्रोटीन यूज होता है। We also use protein to make enzymes, hormones and other body chemicals. Proteins is an important building block of bones, muscles, cartilage, skin and blood. Along with fats and carbohydrates, protein is a Macronutrient meaning that the body needs relatively large amount of it. मतलब कार्बोहाइड्रेट के अलावा प्रोटीन्स भी एक ऐसा मैक्रोन्यूट्रिएंट है जिससे कि हमारी बॉडी में इसको एक बहुत लार्ज अमाउंट में इसकी आवश्यकता होती है। Activity test of confirm the presence of protein. पहले हमने आयोडीन स्टार्च का टेस्ट पढ़ा था। स्टार्च का टेस्ट कैसे आयोडीन सॉल्यूशन से करते हैं। स्टार्च के टेस्ट के लिए आयोडीन सॉल्यूशन को अगर हम डालते हैं तो वो डार्क ब्लू ब्लैक में कन्वर्ट हो जाता है। ऐसे ही आज हमारा टेस्ट है confirm of presence protein. Protein के प्रेजेंस के लिए कि हमारे खाने में प्रोटीन है कि नहीं है। The following steps are perform to test the presence of protein in a food item. Take a small quantity of food item to be tested. एक छोटा आप टुकड़ा जो है टेस्ट करने के लिए ले सकते हैं खाने का। Grind the food item and powder it by mashing. आपका ये जो फूड आइटम है, मान लीजिए आपने थोड़े से जैसे राइस ही ले लिए, राइस लेने के बाद या आपने दाल ले ली, उस दाल को आपने थोड़ा सा वो खाना लेना है जिसमें प्रोटीन होगा। यहाँ आपको ध्यान रखना है, जैसे यहाँ दिया हुआ है, या तो आपने बीन्स ले लीजिए, है ना, मिल्क है, चीज़ है, योगर्ट है, सोयाबीन है, ये सब चीज़ें या किसी कोई सी भी पल्सेज है, उनको हमने लेनी है। लेने के बाद उसे हमें क्या करना है, मिक्सी में ग्राइंड करना है। Take a small quantity of food item to be tested, grind the food item and powdered by machine, put the food item into a test tube. ये जो हमने मशीन में किया, मिक्सी में ग्राइंड किया, उसका थोड़ा सा पार्ट हम लेंगे और उसे टेस्ट ट्यूब में डालेंगे। Add ten drops of water into the same test tube. फिर टेन ड्रॉप उसमें पानी की डालेंगे। Add two drops of copper sulphate. Protein के टेस्ट के लिए हमें क्या चाहिए, copper sulphate, underline copper sulphate solution to the same test tube. दो ड्रॉप हमें अब कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन की डालनी है उसी टेस्ट ट्यूब के अंदर। Add ten drops of caustic soda, उसके बाद दस ड्रॉप, दो ड्रॉप तो कॉपर सल्फेट और टेन ड्रॉप जो है कास्टिक सोडा सॉल्यूशन की। एंड शेक टेस्ट ट्यूब, फिर उस टेस्ट ट्यूब को हिलाना है। Observe the colour of the mixture, तो हमें अब इस मिक्सचर के कलर को देखना है। Observation and explanation, violet colour indicates the presence. अगर हमारे ये जो टेस्ट ट्यूब में कलर वॉयलेट हो जाता है तो ये इंडिकेट्स करता है presence of protein in the test food item, कि इस फूड आइटम के अंदर जो है क्या था, प्रोटीन प्रेजेंस था। तो ये प्रोटीन का टेस्ट है, ये एक्टिविटी है बच्चों। ये आपको ध्यान रखना है कि प्रोटीन के टेस्ट के लिए हमें कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा, और फिर उसका रिजल्ट क्या है कि वॉयलेट कलर में चेंज हो जाएगा। जैसे स्टार्च के टेस्ट में क्या था, स्टार्च के टेस्ट में हमें आयोडीन डालना था और आयोडीन के बाद वो डार्क ब्लू और ब्लैक में चेंज हो रहा था फूड आइटम।
तो ये आपको इन चीज़ों को ध्यान देना है। Turn the page, page number thirty, fats. Proteins के बाद थर्ड है fats. Fats are energy giving foods. Fats जो है वो एनर्जी गिविंग फ़ूड है। जैसे कि हम डार्क चॉकलेट वगैरह खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, हमको एनर्जी मिलती है, तो वो एनर्जी गिविंग फ़ूड है। They provides us with more energy when it is used up by the body. Body को जब ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, जैसे हम बहुत ज़्यादा दौड़ रहे हो, कर रहे हो, हमें बॉडी से ज़्यादा वर्क करना, उस टाइम एक चॉकलेट मुँह में रखो तो हमें फ़ौरन एनर्जी मिलती है। Fats are stored in our body for future use. Fats जो हमारी बॉडी में से हम लोग व्रत करते हैं, वास करते हैं, उपवास करते हैं, तो बहुत टाइम तक हम दो दिन तीन दिन बिना खाने के रह सकते हैं। उस वक्त जो हमारी बॉडी में फैट होती है वही सारे फ़ंक्शन परफॉर्म करती है। Fats can be obtained both from animals and plants. Fats हमें प्लांट से भी मिलती है और एनिमल्स से भी मिलती है। Fats from plants are called oils. जो फैट हमें प्लांट से मिलती है उन्हें ऑयल कहते हैं। जैसे सीड्स लाइक मस्टर्ड, सरसों के, जैसे सरसों का तेल होता है, सीसम होता है, ग्राउंड नट, मूंगफली का तेल, soybean, coconut, sunflower can be used to produce edible oils. ये सब चीज़ें जो है वो हमारे खाने का तेल बनाने का काम आती है। सोर्सेज ऑफ फैट, फैट का सोर्स क्या है? चीज़, चीज़ में सोर्स, चीज़ में फैट होता है, होल एग्स, साबुत एग, नट्स, जो भी काजू बादाम, coconut, dark chocolates, fatty fish और ऑलिव ऑयल, ये सब सोर्सेज ऑफ फैट है। Sources of fat, sources of fat क्या क्या होते हैं? फैट के दो सोर्स हैं। सबसे पहले from plants, from animals. Plant से मिलने वाले में क्या है? Groundnut, sunflower, sesame, soybean, mustard, coconut, walnut, cashew nut, avocados, palm. और फ्रॉम एनिमल से मिल्क, मटन, फिश, बटर और egg. Okay, benefits of fat. Fat के बेनिफिट क्या है? It provides strength to muscles. Muscles में ये हमें शक्ति देती है, ताकत देती है। It is important to eat unsaturated fat in small amount as part of a balance diet. मतलब हमें अनसैचुरेटेड फैट को यूज करना है और कम मात्रा में फैट लेनी है। फैट की हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं, लेकिन एसेंशियल है फिर भी, ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि फैट हमारे खाने में से निकाल दें तो हम इसके बिना भी एनर्जी नहीं रहेगी हमारी बॉडी को। It protect internal organs of the body from external shocks. Body में जो भी इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनकी ये एक तरह से रक्षा करती है, बाहर से जो भी हमें शॉक लगते हैं, बाहरी धक्कों से हमें बचाती है, बाहर के एटमॉस्फेयर में हमें सर्वाइव करने के लायक बनाती है। They produce more energy than carbohydrates. Carbohydrate से भी ज़्यादा एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस करती है। Fat below the skin protect the body against rapid loss of heat. गर्मी के जो हमारे हमारी बॉडी को ये गर्मी से भी बचाती है।
For serves as a solvent for fat soluble vitamins. It is an important form of energy storage for future use. Future के लिए यूज करने के लिए भी जो एनर्जी होती है वो हमारे फैट के रूप में काम आती है। Cholesterol is a type of fat found in food. Cholesterol एक तरह से फैट ही है जो खाने में पाया जाता है and also in our blood, जो कि हमारे ब्लड में भी पाया जाता है। Cholesterol has many important function in the body. Body के बहुत सारे फंक्शन करता है cholesterol, but having high level of the wrong type of cholesterol in the blood increase heart disease risk. अगर हम हाई मात्रा में कोलेस्ट्रॉल ले लेंगे, बहुत ज़्यादा अगर हम फैट यूज़ करेंगे, फैट की मात्रा हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाएगी, तो ये हमारी बॉडी में हार्ट डिजीज <coughs> रिस्क करती है। मतलब हमारी बॉडी को हार्ट डिजीज होने का डर रहता है। इसलिए कहते हैं कि तेल चिकनाई जो है वो कम खानी चाहिए, लेकिन खाना ज़रूर है। You need a minimum of 10 to 20% of your overall calories intake in from the fat. 10 से 20% कैलोरीज जो होती है वो हमें फैट से चाहिए होती है। Activity test to confirm the presence of fat. अब हम कैसे पता करेंगे कि खाने में फैट प्रेजेंट है कि नहीं? पहले हमने स्टार्च का टेस्ट किया था, उसके बाद हमने प्रोटीन का टेस्ट और अब फैट का test. The following steps are perform to test the presence of fat in a food item. Take a small quantity of food item to be tested. एक फूड आइटम आपको लेना है जिसमें फैट हो। Wrap the food item in a small piece of paper. उसको आपको एक छोटे पेपर में उस फूड आइटम को पेपर के अंदर रैप कर देना है। Crush the food item wrapped in the paper. फिर उस पेपर के अंदर आपको उस फूड आइटम को क्रश करना है, तोड़ देना है। स्ट्रेंथन the paper, फिर आपको पेपर को देखना है। Dry the paper by keeping in the sunlight for a while. Sunlight के अंदर उस पेपर को सुखाना है। ऑब्जर्व the paper, paper को देखेंगे। Observation and explanation. An oily patch of the paper indicates the presence of fat in the tested food item. आपका जो बटर पेपर वगैरह जो भी होगा वो ऑयली हो जाएगा, वहां पर ऑयल का एक स्पॉट बन जाएगा अगर खाने में फैट होगा तो। जैसे चिप्स वगैरह है, आप कुछ भी उसको रखिए एक बटर पेपर के ऊपर, फिर उसके क्रश कर दीजिए, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे ये ऑयल का पैच बन जाएगा, इसका मतलब कि उसमें फैट है। Assignment, name the component present in butter. Butter के बटर के अंदर कौन सा कंपोनेंट होता है? जैसा कि आपको पता है कौन सा कंपोनेंट होता है बटर में, ये आपको बताना है। Write the sources of fat, fat का सोर्सेज बताना है। कंपोनेंट बटर में कौन सा कंपोनेंट होगा? Fat. Write the sources of fat, फिर फैट के आपको सोर्सेज बताने हैं, फैट हमें किस किस से मिलती है, ये देखा आपने sources of fat from plants, plant से हमें कौन कौन से सोर्स है और फ्रॉम एनिमल से कौन कौन से सोर्स है, ये सारे सोर्सेज ऑफ फैट है। What is starch, starch क्या है ये आपको लिखना है, ये लिखा हुआ है स्टार्च क्या है।
ये इसका आंसर है। It is a complex carbohydrate, is tasteless, tasteless, colourless and white powder. ये सारा इसमें इस आंसर में आएगा। Okay children, make a collage of food items containing carbohydrates, proteins and fat in your notebook. आपकी नोटबुक के अंदर ऐसा एक कोलाज बनाना है ऐसे फूड आइटम्स का जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो और फैट हो अपनी नोटबुक के अंदर। Okay children, junk food. It is a slang term for food containing a large number of calories from sugar or fat with little dietary fiber, protein, vitamins or minerals. The term can also refer to high protein food like meat containing saturated fat. When junk food is consumed every often, the excess fat, simple carbohydrate and processed sugar found in junk food contributes to an increased risk of obesity, heart disease, and many other chronic health conditions. Consumers also tend to eat too much in one sitting, and those who are satisfied with this appetite of junk food are less likely to eat healthy foods like fruits or vegetables. Junk food का देखिए अब इसमें दिया हुआ है, जंक फूड अगर हम खाते हैं तो जंक फूड से क्या होता है, हमारी बॉडी जो होती है वो ओबेसिटी की शिकार हो जाती है, हार्ट डिजीज की शिकार हो जाती है और हमारी बॉडी में बहुत सारी क्रॉनिकल हेल्थ कंडीशंस हो जाती हैं। In camel the excess amount of fat are accumulated on it hump. Camel के अंदर बहुत सारी जो फैट होती है उसके हम्प के अंदर होती है। Due to this camel can live without food for many days. इसी कारण कैमल जो है बहुत दिनों तक बिना खाने के रह सकता है। Do you know fast food is a mass produced food that is typically prepared and served quicker than traditional food. The food is typically less nutritionally valuable compared to other food and dishes. While any meal with low preparation time can be considered fast food. Typically, the term refers to food sold in a restaurant or store with frozen, preheated, or pre-cooked ingredients and served to a customer in a package form. ये जंक फूड जो होता है एक तरह से क्या होता है, आपको पैकेट्स में अवेलेबल होता है, इसे बनाना बहुत इजी होता है क्योंकि चपाती बनाने के लिए आपको आटा गूंदना पड़ेगा, लेकिन जब जब आप ब्रेड वगैरह ये पिज़्ज़ा बर्गर ये खाते हैं तो ये बहुत टाइम की बनी हुई खाना होता है जो कि आपकी बॉडी को नुकसान भी करता है, इसलिए आपको जंक फूड नहीं खाना चाहिए। जंक फूड देखिए, जंक फूड में क्या-क्या चीज़ आती है, burger, chowmein, Manchurian, pizza, samosa, aloo tikki, cold drink, chilli potato, और गोलगप्पे, ये सब जंक फ़ूड है बच्चों। खाइए, मना नहीं है कभी कभी खाने में मंथली खा लिया, सिक्स मंथ में खा लिया, मंथ में टू टाइम्स खा लिया, लेकिन डेली अगर आप इस तरह का खाना खाते हैं तो हमारी बॉडी जो होती है वो बीमार होने का हमें खतरा ज़्यादा रहता है, बहुत सारे डिज़ीज़ हमारी बॉडी में होने का हमें खतरा रहता है। ओके चिल्ड्रन, कल हम विटामिन से स्टार्ट करेंगे। Good bye, have a nice day.